तो फ्रेंड्स, बिंदी को मैंने इस तरीके से हाथ में लगाया क्यों है और इसे मैं क्या करने वाली हूँ ये आगे आपको वीडियो में पता चलेगा। इसके अलावा कैंची से हम किस तरह गैस की बचत कर सकते हैं, किस तरीके से हमारा गैस लंबा चल सकता है। इसके अलावा आज बहुत सारे यूनिक tips हैं जो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिससे कि आपके समय और पैसे की बचत होगी। फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको कहीं किसी पॉइंट पे पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक करके मुझे मोटिवेट करिएगा। और I am sure आज की जो tips है ना आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है, क्योंकि सारी tips है जो यूनिक है और जो आपने पहले नहीं देखा होगा। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की हमारी पहली tips कौन सी है। तो फ्रेंड्स, विंटर्स स्टार्ट हो गए हैं और विंटर्स में क्या है, जब हम स्वेटर वगैरह पहनते हैं तो उसकी स्लीव्स थोड़ी लंबी होती है और हमें काम करने में अनकंफर्टेबल होता है। तो उस सिचुएशन में आपको क्या करना है, अपना जो बैंड होता है जो हम बालों में लगाते हैं उस बैंड को आपको लेना है। रबर बैंड नहीं लेना है क्योंकि वो काफ़ी पतला होता है और वो आ, हमारे को नुकसान भी कर सकता है। तो इस तरीके का आपको बैंड ले लेना है और ये सभी के घरों में होता है। इस तरीके से आपको थोड़ा सा ऊपर इसको लगा लेना है और स्लीव्स को आपको इस तरीके से मोड़ते जाना है। देख के आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आ रहा होगा। इस तरीके से मोड़ते जाएंगे तो आपकी स्लीव्स ऊपर हो जाएगी और स्लीव्स ख़राब भी नहीं होगी, क्योंकि कई बारी जब हम स्लीव्स ऊपर करते हैं तो वो जो उसका इलास्टिक है ना वो ढीला हो जाता है। बट इस तरीके से आप करोगे तो आपकी स्लीव्स सही रहेंगी और आपका काम भी हो जाएगा और गीला भी नहीं होगा। तो ये tips आप बच्चों के साथ भी कर सकते हो और हम जब kitchen में काम कर रहे हो उस सिचुएशन में भी ये वाला tips ट्राई कर सकते हैं। तो है ना बहुत ज़्यादा यूज़फुल tips, कैसा लगा comments करके ज़रूर बताइएगा। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं हमारी अगली tips कौन सी है। तो फ्रेंड्स अगली tips है नेल पेंट को लेके। फ्रेंड्स हम सभी के पास बहुत सारे नेल पेंट्स होते हैं और कई बारी हम कोई कोई नेल पेंट का यूज़ भी नहीं कर पाते हैं, जिससे क्या होता है उसके जो ढक्कन है काफ़ी टाइट हो जाता है, जिसे खोलने में बहुत परेशानी होती है। तो उस सिचुएशन में हम कई tips अपनाते हैं, जैसे कि गर्म पानी में डालते हैं या वैसलीन या ऑयल लगाते हैं। बट उन सबसे बेस्ट है ये वाला हैक जो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आपको रबर बैंड लेना है और इस तरीके से इसको लगा लेना है। इसको लगाने के बाद एक ग्रिप बन जाएगी और कुछ ही सेकंड में आपका जो नेल पेंट है चाहे कितना भी टाइट हो वो खुल जाता है। आप इसे ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, इससे आपका जो घंटों का काम है वो आसान हो जाएगा और आपको आ, कोई भी नेल पेंट लगाना हो आप इजीली लगा सकते हो। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स अगली tips कौन सी है। तो कई बार क्या होता है फ्रेंड्स, फेस्टिवल्स में या ऐसे भी हम फ्राई करते हैं, मेरा तो बहुत कम क्वांटिटी में ऑयल है, तो तेल में क्या है छोटे छोटे बारीक बारीक से कण हो जाते हैं, गंदा सा हो जाता है, जिसे फिर हम यूज़ नहीं करते हैं उसे फेंक देते हैं, जिससे हमारे तेल की बर्बादी भी होती है। तो आज हम ऐसी टिप शेयर करूंगी मैं आपके साथ जिससे क्या होगा आपका तेल बिल्कुल भी बर्बाद नहीं होगा जला हुआ। आपको करना क्या है, कोई भी साफ़ कॉटन ले लेना है इस तरीके से और अपनी छन्नी जिसमें भी आप छान रहे हो ना उसको इस तरीके से फैला देना है।
तो मेरा तो बहुत कम क्वांटिटी में बचा, अगर आपका ज़्यादा बचा है ना तो आप इस टिप्स को ज़रूर ट्राई करना, कम रहे तो भी आप इसे ट्राई कर सकते हो। तो इस तरीके से ना तेल को आपको इस तरीके से कॉटन के ऊपर से छानना है। डायरेक्ट छन्नी से आप छानते हैं तो आप देखते होंगे काला काला उसमें आ ही जाता है, बट जब आप इस तरीके से कॉटन रख के छानेंगे ना तो आप देखेंगे, इसको निचोड़ेंगे, उसके बाद आप देखेंगे आपका तेल एकदम ट्रांसपेरेंट, एकदम साफ़ सुथरा निकलेगा, बिल्कुल कोई भी काला इसमें नहीं आएगा। और आपको मैं कचरा भी दिखा देती हूँ, ये देखिए बारीक बारीक काला काला सा दिख रहा है आपको, ये सारा गंदगी इस कॉटन ने ले लिया है, छन गया है। तो जो काम छन्नी नहीं अच्छे से कर पाती ना, वो आप इस कॉटन की मदद से करोगे ना तो आपको एकदम साफ़ सुथरा तेल आपको छान के मिलेगा। उसके बाद आप इसे कंटेनर में रख दीजिए और इसे यूज़ करिए। बट कोशिश यही करिए कि कम से कम तेल हम फ्राइंग में यूज़ करें, उतना ही करें जितना कि वो ख़त्म हो पाए। बट अगर कभी बच जाए तो आप ये टिप्स ट्राई करना, इससे आपका तेल बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा और एकदम तेल आपका साफ़ सुथरा आपको मिल जाएगा। चलिए देखते हैं अगली टिप्स कौन सी है। तो फ्रेंड्स अगली टिप्स है मेरी लेमन को लेके। इससे पहले भी मैंने आपके साथ लेमन की टिप्स शेयर की हुई है, बट आज मैं फिर आपके साथ ये एकदम यूनिक वाली टिप्स शेयर कर रही हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा आपको यूज़फुल होगा। तो एक नींबू आपको ले लेना है और इसको आधा थोड़ा सा ऊपर से थोड़ा सा कट करके हमें अंदर से एक होल बना लेना है। तो कोई भी आप चाकू ले लीजिए और इससे इस तरीके से इसे छोटा सा होल कर दीजिए, गोल गोल थोड़ा सा खोखला मतलब इसे हमें करना है। अभी आपको देख के समझ में आ जाएगा। फ्रेंड्स ये जो टिप्स है ना ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है हमारे लिए, हमारी फैमिली के लिए। तो इस तरीके से जो थोड़ा सा शार्प नाइफ़ होगा ना उससे ये बहुत अच्छे से हो जाएगा, या तो पोटैटो पिलर होगा उससे भी आप इसको कर सकते हो, बहुत इजीली ये हो जाता है। तो इस तरीके से हमें इसे कर लेना है, साफ़ कर लेना है। ये देखिए थोड़ा सा मैंने होल कर लिया है। अब ये अच्छे से स्टैंड तो होगा नहीं क्योंकि इस राउंड शेप में, तो हमें क्या करना है, इसे स्टैंड करने के लिए एक दीपक ले लेना है। तो मैंने एक मिट्टी का दीपक ले लिया है। अब आप सोच रहे होंगे इसका हम क्या करने वाले हैं, तो फ्रेंड्स इससे हम जलाएंगे दिया। अब कैसे जलाएंगे वो भी पहले आप देख लीजिए, फिर मैं बताऊंगी इसके फ़ायदे आपको। तो इससे हमें बत्ती बना लेनी, फूल बत्ती। बत्ती बनाने के तो कई टिप्स मैंने आपके साथ शेयर किए हुए हैं। दिवाली थी तो मैंने बहुत सारे आपके साथ शेयर किए हुए हैं, अगर आपने नहीं देखी है तो ज़रूर देख लीजिएगा। बहुत इजी इजी hacks हैं जिससे आप घर में ही बत्ती कुछ ही सेकंड्स में बना सकते हैं। तो ये बत्ती मैंने बना ली है। अब फ्रेंड्स अगर आपके पास नीम का ऑयल है तो आप नीम का ऑयल ले लें, बहुत अच्छा है। बट नीम का ऑयल मोस्टली सबके घर में नहीं होता है, तो मैं इसमें मस्टर्ड ऑयल डाल दे रही हूँ। बत्ती को भी अच्छे से गीला कर लीजिए और उसके बाद हमें इसे जलाना है। तो फ्रेंड्स नींबू की जो ये हम दिया बत्ती जला रहे हैं ना, ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है हमारे लिए, हमारी फैमिली के हेल्थ के लिए। इससे क्या होता है फ्रेंड्स, किसी भी एरिया में बच्चे पढ़ रहे हैं स्टडी टेबल पे या कहीं भी आप इसे गैस पे, गैस चूल्हे पर कहीं भी आप रख लीजिए। इससे क्या होता है, जो मक्खी मच्छर होते हैं, जो चूहे होते हैं या जो भी कीड़े मकोड़े होते हैं वो हमारे घर में नहीं आते हैं। सबसे बड़ी चीज़ जो इसमें बहुत अच्छी सी खुशबू आती है और जो छोटे छोटे कीड़े या मकोड़े जो मच्छर मक्खी मच्छर होते हैं ना, वो सब हट जाते हैं, क्योंकि नींबू की जो स्मेल होती है उससे काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है। इससे जो स्मेल होती है ना, उससे सारे मक्खी मच्छर भाग जाते हैं। तो इस टिप्स को आप ज़रूर ट्राई करना। इससे पहले मैंने प्याज का जो दिया है वो भी जला के आपको बताया था, वो भी काफ़ी यूज़फुल है। उसके बाद फ्रेंड्स मेरी अगली टिप्स है बिंदी को लेके। तो फ्रेंड्स कई बारी क्या होता है, कई लोग बिंदी लगाते हैं ना, तो उनके चेहरे पे आप देखते होगे बिंदी की जगह पे सफ़ेद सफ़ेद सा निशान हो जाता है, क्योंकि कई लोगों की स्किन जो है ना बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है। तो उस जगह सिचुएशन में आप क्या कर सकते हो, या तो थोड़ी सी मलाई लगा सकते हो, उसके बाद आप बिंदी लगा सकते हो, या तो फिर आप क्या कर सकते हो, जहाँ पे आपको बिंदी लगानी है उसमें पहले आप थोड़ा सा टेलकम पाउडर, जो नॉर्मल पाउडर होता है उस पाउडर को आप लगा लीजिए। पाउडर लगाने के बाद आप उसके ऊपर बिंदी लगाएंगे ना, तो कोई भी निशान आपके स्किन में नहीं पड़ेगा और आप बिंदी कंफर्टेबली लगा पाओगे। बहुत सारे लोग के साथ ये प्रॉब्लम हो जाती है, उनके बिंदी लगाने वाली जगह पे सफ़ेद सफ़ेद सा निशान हो जाता है। तो आप इस टिप्स को ट्राई करोगे ना, या तो मलाई लगा सकते हैं आप, या तो आप पाउडर लगा सकते हैं। इससे क्या होगा, आपका जो माथा है वो बिंदी की जगह पे सफ़ेद नहीं होगा। तो इस टिप्स को ज़रूर आप ट्राई करना। उसके बाद फ्रेंड्स मेरी अगले यूज़फुल टिप्स है गैस को लेके। तो फ्रेंड्स एक कैंची से हम किस तरीके से अपने गैस की बचत कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊंगी। तो फ्रेंड्स क्या होता है, हमारे घरों में चार से पाँच कैंची जो सभी के घरों में होती है, छोटी बड़ी। बस आपको करना क्या है वो मैं आपको अब बताती हूँ। तो फ्रेंड्स क्या होता है, जो बर्नर्स हमारे होते हैं ना, ये अक्सर अगर गंदे होना तो इससे गैस अच्छे से प्रॉपर तरीके से निकल नहीं पाती है और हमारा जो टाइम पाँच मिनट लगता है खाना बनने में, वो घंटों लग जाता है, जिससे हमारा काफ़ी गैस कंज्यूम होता है और हमारा नुकसान ही होता है, काफ़ी हमारे गैस की खपत हो जाती है। तो इसीलिए जो बर्नर्स हैं ना, उन्हें क्लीन करना बहुत ज़रूरी होता है। तो क्लीन करने का लिक्विड जो मैंने बताया वो तो काफ़ी बताया, गर्म पानी में डिश वॉश जेल डाल के, सोडा डाल के, नींबू डाल के, वो सब तो आप डाल के क्लीन करते ही हो। बट कैंची जो होता है वो फ्रेंड्स, उससे जो बारीक बारीक होल्स होते हैं ना, वो काफ़ी अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। अब मैंने कहा चार से पाँच कैंची सभी के घरों में होती है। जो कैंची एकदम बारीक नोक वाली हो ना, उससे जब आप इसको होल्स को क्लीन करोगे ना तो बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है।
मैं बीच बीच में इस तरीके से करती रहती हूँ, इसलिए जो मेरा बर्नर है ना वो क्लीन रहता है। बाकी आप इसको लिक्विड डिटर्जेंट सोप से तो हम harpic वगैरह से तो क्लीन करते ही हैं, बट उसके लिए हमें ये बहुत अच्छा टूल मिल जाता है जो बीच बीच में आप बिना लिक्विड के भी बर्नर्स को ऐसे क्लीन करते रहोगे ना तो जो भी उसमें गंदगी है वो निकलती रहेगी और आपका जो गैस है वो अच्छे से क्लीन, बर्नर जो है वो क्लीन रहेगा, जिससे गैस अच्छे से जलेगा और आपका जो कुकिंग का टाइम है वो बहुत अच्छे से आ, कम टाइम में कंज्यूम हो पाएगा। तो है ना बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स। इस तरीके से जब गैस अच्छे से जले ना तब आप समझ लीजिए आपका बर्नर एकदम सही है और आपका गैस अच्छी तरीके अच्छी तरीके से जल रहा है। आई होप फ्रेंड्स आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। कहीं किसी पॉइंट पे अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना फैमिली फ्रेंड्स के साथ। कोई सजेशन हो तो ज़रूर बताइएगा। कल फिर मिलेंगे हम अपने किसी न्यू वीडियो में, तब तक अपना अपनों का ध्यान रखिए and thank you so much मेरी वीडियो देखने के लिए। Bye bye and take care.